नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई Video में जो कि आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर मैं लेकर आया हूं। दोस्तों ये Video जो है आप सभी के लिए बहुत ही खास और ज़रूरी, और इस Video में जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। जो भी कैंडिडेट यानी जो भी लोग उड़ीसा से हैं उनके लिए मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है इस Video के अंदर। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन यानी कि उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन के अंदर आपके 1010 पोस्ट के ऊपर जॉब निकले हैं, वैकेंसी निकले हैं, यानी कि आप इसके लिए अप्लाई करके आसानी से जो है जॉब ले सकते हैं। आपके जितने भी उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन के अंदर जितने भी स्कूल्स आते हैं, सारे स्कूल जो है गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा के अंदर आते हैं, यानी कि सारे जो स्कूल्स हैं यहाँ पे इनमें बात होने वाली है। ये जो आपका आद-, उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन है, ये इसके अंदर जितने भी विद्यालय आपके आते हैं उन सबके अंदर आप जो है यहाँ पर आसानी से अप्लाई कर पाएंगे आपके teacher की पोस्ट के लिए। मेन आपको बात बता दूं, teacher की पोस्ट जैसे कि आप किसी सब्जेक्ट teacher के लिए मान लीजिए आप इंग्लिश पढ़ाना चाहते हैं, उड़ीसा के किसी गवर्नमेंट स्कूल में आप पढ़ाना चाहते हैं इंग्लिश सब्जेक्ट या फिर हिंदी सब्जेक्ट या फिर कोई दूसरा लैंग्वेज सब्जेक्ट पढ़ाना, पढ़ाना चाहते हैं, या फिर आप जो है principal की पोस्ट चाहना, पा, पाना चाहते हैं कि आप अगर principal बनना चाहते हैं इन इस, इन स्कूल्स के अंदर, तो आप वो बन सकते हैं। उसके लिए एक हज़ार एक सौ द-, एक हज़ार दस पोस्ट के ऊपर जॉब निकले हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। मेन बात मैं आपको बता दूं, यहाँ पर इस Video में वही बात होगी, वो जो नोटिफिकेशन है जो भी, जो कि आपका फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में आया था, यानी कि आपका मार्च के स्टार्टिंग में ये नोटिस आ गया था। हालांकि इसकी जो डेट है जो वो आपकी सिक्स्थ ऑफ अप्रैल यानी कि सिक्स्थ ऑफ अप्रैल 2023 तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। मैं आपको इस Video में सारा कुछ बताने वाला हूँ कि ये वैकेंसी किस किस के लिए है, क्या क्या eligibility है। देखिए मेन बात रहती है हमारी eligibility. कोई भी हमारी जब जॉब निकलती है, वैकेंसी निकलती है, तो हमारे लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो जॉब निकली है उसके लिए मैं अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं, या मैं या फिर मैं अप्लाई कर सकती हूँ या नहीं उस जॉब के लिए। तो ये बात हमारे लिए जानना जरूरी है। eligibility आपकी बहुत तरीके से होती है, जैसे आपकी कास्ट के हिसाब से भी होती है कि अगर आप एससी हैं तो आपके लिए ये पोस्ट है, एसटी है तो ये वाली पोस्ट है, पोस्ट है। इसी तरीके से आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं जनरल के अंदर, या जनरल पीडब्ल्यूडी ऐसे कैंडिडेट जो होते हैं ओबीसी और एनसीएल वाले, उनके लिए बात करी जाती है कि क्या उनके लिए स्पेसिफिक कोई पोस्ट रहती है या फिर सारी पोस्ट जो है सबके लिए ओपन रहती है। ये कास्ट के हिसाब से eligibility हो जा-, eligibility हो जाती है। सेम इसी तरीके से qualification के हिसाब से भी देखा जाता है कि जो ग्रेजुएट है उनके लिए, अ, कौन सी पोस्ट है, साथ में जो ट्वेल्थ पास है उनके लिए कौन सी पोस्ट है। तो इसी को हम बोलते हैं tgt pgt. tgt आपका हो जाता है एक, आप, आप, आपका एक tgt होता है जो कि आपका ट्रेंड graduate teacher की पोस्ट के लिए होता है। एक pgt होता है जो कि पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि जिसने मास्टर कोर्स कर रखा है किसी भी कॉलेज किसी भी इंस्टीट्यूट से, उसको उसके लिए वो अलग पोस्ट, उसके लिए वो pgt में आता है, वो pgt कैटेगरी में आता है। जैसे मान लीजिए आप इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ाना चाह रहे हैं tgt पोस्ट के लिए, तो आपका tgt पोस्ट के लिए आपको क्या होना पड़ेगा, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए विद ट्रेनिंग, मतलब कि आपकी ट्रेनिंग भी होनी चाहिए teacher की उस, अ, इंग्लिश के सब्जेक्ट के लिए, तो आप tgt पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सेम आपके जिस भी, जिस भी स्कूल के अंदर वैकेंसी निकलती है उस पोस्ट के लिए तब। तो इस हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ। और pgt आपका होता है जब आप मास्टर कर लेते हैं उसके बाद उस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ, यहाँ पे आपकी tgt, pgt और लाइब्रेरियन और वो भी बहुत सारी जो दो चार पोस्ट होती हैं आपकी, वो आपके इस स्कूल के अंदर, ये आपका गवर्नमेंट ऑफ उड़ीसा जो है उसके अंडर आता है, यानी कि वो गवर्न करती है इन स्कूल्स को, मतलब उनके रूल्स चलते हैं इन स्कूल के अंदर। जो भी आपका ये उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन जो कि department of school and mass education government of Odisha के अंदर आता है, इसके अंदर आपकी एक हज़ार दस पोस्ट के अंदर जो वैकेंसी निकली है उसके बारे में पूरी बात होगी इस Video में। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये आपको मैं नीचे दिखा रहा हूँ, ये सारा Syllabus है, ये सारा Syllabus आप देख लेना आसानी से। यहाँ पे सारा Syllabus आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर कोई आर्ट यानी कि ड्राइंग के teacher के लिए अप्लाई कर रहा है, जैसे कि मान लीजिए आप चाहते हैं कि आप उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन के अंदर, मतलब इनके विद्यालय जो भी हैं इस संगठन के अंदर, उसके अंदर आप पढ़ाना चाहते हैं, स्पेशली ये उड़ीसा state के लिए बात हो रही है जो इंडिया के अंदर है, एक इंडिया के अंदर एक राज्य है उड़ीसा, उसके अंदर ये बात हो रही है teacher की पोस्ट के लिए। अगर आप आर्ट्स पढ़ाना चाहते हैं, आर्ट आर्ट सब्जेक्ट पढ़ाना चाहते हैं, ड्राइंग पढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। उसका Syllabus यहाँ पे आपको दिया हुआ है उस एग्जाम का। सेम इसी तरीके से PGT economics, TGT English, TGT Odia, आप मान लीजिए tgt उड़िया लैंग्वेज पढ़ाना चाहते हैं, टीजी, tgt साइंस में, TGT mathematics, social studies, principal. हालांकि आप देखिए यहाँ पे मेन अपॉर्चुनिटी आपकी हो जाती है Principal की। जैसे कि मैं आपको बता दूं, आपके लिए बहुत सारी इंपॉर्टेंट जो बड़ी बड़ी पोस्ट है यहाँ पे एक आपका हो जाएगा Principal. ये बात आप देख सकते हैं, Principal की पोस्ट जो है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है आपकी। मैंने ऐसा क्यों बोला है कि Principal, क्योंकि Principal पोस्ट जो है वो teacher के मुकाबले जो है वो बहुत बड़ी पोस्ट होती है और उनकी जो सैलरी होती है यानी कि pay scale होता है वो भी अच्छा खासा होता है, और उसका और खासकर स्कूल में मेन पावर Principal के पास होती है। जैसे कि मान लीजिए teacher के रूल, टीचर्स पे रूल कौन करता है, Principal करता है। मतलब आप, आप अगर Principal बन जाते हैं किसी स्कूल के अंदर तो आपके हिसाब से सारे रूल्स चलते हैं स्कूल के अंदर, आपके टीचर्स और जो भी आपके फंक्शंस होते हैं, सेलिब्रेशंस होते हैं, आपके वीक वाइज, मंथ वाइज या जो भी आपका जब भी इवेंट्स होते हैं, तो वो सारा उसके लिए भी जो मेन, मेन रोल होता है वो Principal का होता है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप Principal की पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे आपको देखने, देखने को मिल जाएगा physics, chemistry, biology, mathematics, commerce, इन टीचर्स की पोस्ट के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए लिंक आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, link for online application for O A V S. O A V S short में बोला जा रहा है यहाँ पे आपका उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन को, से शॉर्ट में इसको oavs बोला जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो नोटिफिकेशन है, इसके अंदर पूरा डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही यहाँ पर आपको अलग से जो है इन्होंने Principal और teacher की पोस्ट के लिए यहाँ पे अलग से एक और नोटिस जो है यहाँ, यहाँ पे इन्होंने दिया है। पहले इन्होंने जो है इंडिकेटिव नोटिस दिया था, फिर इन्होंने डिटेल्ड मॉडलिटी के साथ उसी चीज़ को जो है दोबारा दिया था। तो इसको मैं आप पूर-, आपके सामने डिटेल बताता हूँ। ये पूरा नोटिस है, इस पूरे को मैं एक एक बात जो है इसके अंदर सारी डिस्कस करने वाला हूँ इसी Video के अंदर। जैसा कि आपको बताऊँ, detailed modality for invitation of application for the post of principals teachers in the Odisha Adarsh Vidyalaya in the state of Odisha. उड़ी-, उड़ीसा आदर्श विद्यालय संगठन oavs S under the School and Mass Education Department Government of Odisha invite application from the prospective candidates for filling up the posts of principal teachers in the Odisha Adarsha Vidyalaya in the state by direct recruitment. ये आपकी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, आपको एक एग्जाम देना होगा। यहाँ पे आपकी कोई ट्रेनिंग और ऐसा कुछ भी नहीं लिया जाएगा, सिर्फ आप एक एग्जाम देंगे, उसकी मेरिट बनेगी, उसके मार्क्स बनेंगे, उसकी लिस्ट के हिसाब से यहाँ पे आपको जॉब मिल जाएगी। Candidate are required to apply online through, आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं इस वेबसाइट पर जाके, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे एक मेन वेबसाइट है, जैसे कि जो वेबसाइट मैंने खोली हुई है उसी वेबसाइट की यहाँ पे बात हो रही है। इस वेबसाइट पर आप जाके जो है अप्लाई कर पाएंगे इसके लिए। सेम इसी तरीके से मैं आगे बात कर लेता हूँ यहाँ पे, और इसमें बोला जा बोला जा रहा है और किसी तरीके से आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। देखिए सत्रह सात मार्च से लेकर आपका ये सिक्स्थ ऑफ अप्रैल, यानी पूरा वन मंथ का समय आपको इसके अंदर दिया गया है अप्लाई करने के लिए, यानी आप छः अप्रैल के शाम के पाँच बजे तक जो है इसके फॉर्म्स भर के इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं इस एग्जाम के लिए। आपको अगर teacher बनना है उड़ीसा के कॉलेज स्कूलों के अंदर, जो कि गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उसके अंदर, खासकर उड़ीसा का जो आदर्श विद्यालय है इसके अंदर, तो आप अप्लाई कर पाएंगे आसानी से। छः अप्रैल लास्ट डेट है। लास्ट सबमिशन की फ़ीस की, यानी अगर आप फ़ीस के लिए लेट हो जाते हैं तो आप छः के बाद आप अपना सात आठ तक भी फीस भर सकते हैं, आठ तारीख तक भी फीस भर सकते हैं। सपोज मानिए आपने छः तारीख तक फॉर्म भर दिया है, सबमिट हो गया है, बट फीस उस टाइम पे आपके पास नहीं है, आपके अकाउंट के अंदर, आपके कार्ड्स के अंदर, या कोई प्रॉब्लम की वजह से नहीं कर पा रहे हैं आप पेमेंट, तो आपके पास दो दिन एक्स्ट्रा आपको मिलेंगे यहाँ पे। एट्थ ऑफ अप्रैल तक आप इसके अंदर बारह बजे से पहले पहले, यानी कि इलेवन ट्वेंटी फोर्टी फाइव तक आप जो है इसमें पेमेंट कर पाएंगे। Online fee payment through State Bank collect through net banking से आप कर सकते हैं, credit card, debit card, payment gateway आपका होता है, पेटीएम होता है, फ़ोनपे होता है, गूगल पे होता है, इनमें से आपको जो भी सही लगे आप उससे कर पाएंगे आसानी से। कैंडिडेट को बोला जा रहा है कि पहले वो अपनी eligibility चेक कर ले अप्लाई करने से पहले कि किस वो जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहा है उसको उससे उसको उससे पहले पोस्ट के लिए अप्लाई करने से पहले पता होना चाहिए कि क्या eligibility है, कि वो अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता। देखिए ये वहाँ पे ये जो है पोस्ट है, यहाँ पे साथ साथ ये भी लिखा हुआ है pay scale. दो हज़ार सात में जो है एक रूल बनाया गया था उड़ीसा का, एक उड़ीसा की गवर्नमेंट ने रूल बनाया था कि स्कूल में जो टीचर्स होंगे, principal होंगे, उनकी क्या पोस्ट होगी और उनकी पोस्ट जो भी होगी तो उस हिसाब से उनकी सैलरी क्या रहेगी, उनको कितने पैसे मिलेंगे पर मंथ। तो वो यहाँ पे उन्होंने रूल बनाया था, उस हिसाब से यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप कि यहाँ पे उस रूल के हिसाब से आप principal की अगर देखें तो principal की sixty seven thousand five seven sixty seven thousand seven hundred rupees जो है principal की पोस्ट के लिए। सपोज मानिए आपकी आगे चल के अगर principal की पोस्ट यहाँ पे लग जाती है तो आपको इतनी सैलरी जो है पर मंथ मिलने वाली है, यानी कि इतना पैसा आपको जो है पर मंथ यानी कि हर महीने मिलेगा आप अगर principal की पोस्ट पे यहाँ पे लग जाते हैं तो। सौ पोस्ट है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि आप सौ स्कूलों के principal बनने वाले हैं, मतलब एक स्कूल के principal बनेंगे एक जना जो है एक। यहाँ पे मेल फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं भी आपको ये भी बता रहा हूँ कि यहाँ पे दोनों के लिए है, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, कोई भी यहाँ पे अप्लाई कर सकता है इसके लिए। आप अगर principal बनना चाहें तो आपकी जो pay scale रहेगा वो मैंने आपको बता दिया, ये पर मंथ का है आपका।
और सौ पोस्ट पर लिखा है रेगुलर। रेगुलर यहाँ पे क्यों बोला गया? रेगुलर मतलब है आपका कि ये आपको मतलब रेगुलर पोस्ट है, यहाँ पे कोई ओपन या फिर ऐसा कोई पोस्ट नहीं है कि आपको ना जाना पड़े। यहाँ पे जो है जैसे principal की पोस्ट होती है स्कूलों के अंदर, एक ओपन तरीके से भी होती है जिसमें principal को जाना नहीं पड़ता है, ऐसे वाली तो वो नहीं है। देखिए PGT इंग्लिश के अंदर आपकी forty seven thousand six hundred rupees जो है यहाँ पे रहेंगे PGT इंग्लिश में। आप देख सकते हैं इसी में अगर TGT इंग्लिश होगा तो उसकी जो सैलरी है वो forty four thousand nine hundred है, और अगर PGT इंग्लिश देखेंगे तो forty seven thousand six hundred. तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है हमें फ़र्क देखने को मिल रहा है PGT इंग्लिश में और TGT इंग्लिश में। क्यों इन दोनों में फ़र्क है पहले तो आपको ये बता देता हूँ। पहले यहाँ पे दिखाऊँ आपको फोर्टी फोर थाउजेंड है और यहाँ पे फोर्टी सेवन थाउजेंड, यानी तीन हज़ार और तीन सौ अगर और कम कर ले तो ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा मिल रहे हैं आपके, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा मिल रहे हैं यहाँ पे PGT इंग्लिश की पोस्ट को, पोस्ट वाले teacher को। ऐसा क्यों है? इसलिए क्योंकि वो पोस्ट ग्रेजुएशन भी करा हुआ है और इसलिए। और TGT वाले ने सिर्फ आपका ग्रेजुएशन करा है किसी बैचलर में, उसके बाद उन्होंने जो है ट्रेनिंग करी है teacher के लिए, इस वजह से उनकी जो है सैलरी थोड़ी सी कम है। अब इसी तरीके से आप सबकी सैलरी देख सकते हैं कितनी कितनी होने वाली है आपकी। मेन बात यहाँ पे आ जाती है पोस्ट की, तो सबसे ज़्यादा principal की पोस्ट के लिए है सौ पोस्ट। आप देख सकते हैं कि मैंने आपको जैसा बताया कि एक हज़ार दस पोस्ट पे निकली है जॉब, तो उसमें से सौ पोस्ट तो आपकी principal की ही हो गई हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं सारी पोस्ट यहाँ पे। TGT इंग्लिश की वन सिक्सटी थ्री है। TGT मैथमेटिक्स, देखिए पोस्ट आपकी उस तरीके से निकाली जाती है जितनी उनकी ज़रूरत होती है, जितने लोगों की ज़्यादा ज़रूरत होती है उतनी यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो ज़्यादा होती है, वैकेंसी जो है वो ज़्यादा होती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। देखिए आर्ट्स teacher, art teacher यानी ड्राइंग के teacher की जो है सैलरी यहाँ पे बताई गई है forty four thousand nine hundred rupees यहाँ पे सैलरी रहेगी, और उन्हीं की सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पे पोस्ट पे जो है जॉब निकाली, यानी कि दो सौ पाँच जो है सीट जो है उन्हीं के लिए, मतलब दो सौ पाँच टीचरों को इन लोगों को ज़रूरत है अपने art teacher के लिए। मतलब कि यहाँ पर आप art teacher के लिए अप्लाई कर पाएंगे, दो सौ पाँच जो है यहाँ पे उनके लिए पोस्ट है। सैलरी यहाँ पे रहेगी चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये, यानी कि पर मंथ, यानी कि एक महीने का आपको यहाँ पे चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये मिलेगा। अब मैं आपको बता दूँ सबसे कम अगर सैलरी की बात करें यहाँ पे, तो यही हमारे पास सबसे कम यहाँ पे देखने को मिल रहा है art teacher की, जो आप देख रहे होंगे चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। मतलब अगर आपकी पोस्ट इनमें से जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं उसमें लग जाती है, जैसे मानिए आपकी सोशल साइंस के teacher की पोस्ट लग जाती है, साइंस की लग जाती है, तो फिर आपको यहाँ पे चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ जो है यहाँ पे सैलरी मिलेगी, जो कि उड़ीसा गवर्नमेंट, उड़ीसा के जो गवर्नमेंट है उसके हिसाब से रूल है। तो उस हिसाब उसका जो रूल है teacher की जो सैलरी के लिए, उस हिसाब से आपको जो है यहाँ पे सैलरी मिलेगी। ये सारी जॉब जो है रेगुलर है, यानी कि आपकी ये रेगुलर वाली जॉब रहती है जैसे स्कूल में रहता है उस तरीके से। कैटेगरी वाइज ब्रेकअप करूँ मैं वैकेंसी को तो मैंने आपको वो सब बता दिया है। अब देखिए अब हम कैटेगरी वाइज समझेंगे इन्हीं चीज़ों को। कैटेगरी वाइज मतलब कि यहाँ पे अगर एस सी एस टी की बात करें तो उस हिसाब से किस तरीके से यहाँ पे वैकेंसी को देखा जा रहा है, तो देख लेते हैं हम एक बार। देखिए हम जैसे कि कैटेगरी वाइज आपको बताऊं तो principal के लिए you are यानी कि जो अनरिजर्व कैटेगरी से आते हैं, यानी कि वो लोग जो कि आपके जनरल स्टूडेंट होते हैं, यानी कि जिनके जो S C, S T, O B C और आपका नॉन क्रीमी लेयर और ये सारे नहीं होते, उनके लिए हो जाता है आपका UR category. तो UR category में जो भी आते हैं उसमें आपको बोला जा रहा है principal के लिए पंद्रह सीट है, यानी कि पंद्रह सीट ऐसी है जो उन लोगों को मिलेंगी जिनका कोई रिजर्वेशन नहीं है किसी की कास्ट से रिलेटेड, तो उनकी पंद्रह सीट principal की पोस्ट के लिए फिक्स है। इसी तरीके से आप बाकी भी देख पाएंगे, यहाँ पे आपका एसटी का भी लिखा है, एससी का भी लिखा है, यानी कि स्केड्यूल कास्ट का लिखा हुआ है सत्रह सीटें principal के लिए, और स्केड्यूल ट्राइब का यहाँ पे लिखा हुआ है तेईस सीटें। इस तरीके से आप सारा कुछ जो है देख सकते हैं। टोटल यहाँ पे हंड्रेड है। तो इस तरीके से आप पूरा यहाँ पे एक एक चीज़ जो है, यहाँ से जैसे कि इंग्लिश का बताऊँ आपको, pgt इंग्लिश में भी आप देख रहे हैं पंद्रह जो है UR के लिए है और आपका एससी के अंदर पाँच है। इस तरीके से आप सारी जो है यहाँ पे देख पाएंगे टोटल। अब देखिए मैं नेक्स्ट इसमें बात कर लेता हूँ आपसे, एक और यहाँ पे मेन है यहाँ पे eligibility क्राइटेरिया कि कौन-कौन जो है ये एग्जाम दे सकता है। तो it in order of to be eligible for appointment a candidate must satisfy the following conditions. Must be a citizen of India, यानी कि वो भारत का निवासी होना चाहिए, यानी कि उसका जन्म जो है वो भा-, भारत का होना चाहिए, सिटीजनशिप जो है वो भारत की होनी चाहिए। अगर वो भारत के बाहर से, जैसे मान लीजिए आप अगर अमेरिका हो गया या फिर कोई दूसरा देश हो गया, जैसे कि आप सपोज मानिए यूरोप और रशिया और ऐसे कोई देश हो गए, अगर आप इससे अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल नहीं है, इसको नहीं दे सकते। हालांकि अगर आप इंडियन हैं तो आप इस चीज़ को दे सकते हैं। Must be of sound mind आप, और must not be having more than one spouse living. अब देखिए यहाँ पे एक और चीज़ बात हो रही है, एजुकेशन qualification की बात करूँ तो the candidate must have passed M I L Odia up to M E standard, यानी कि एम ई मतलब होता है आपका मैट्रिक स्टैंडर्ड होता है, उसके ऊपर आपका ट्वेल्थ होता है। तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे कि आपका जो है पहला तो आपका इंडियन होना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे इंडियन के बाहर वालों के लिए नहीं है। The candidate who have not passed Odia up to M E standard can apply, but they have to pass the examination Odia up to M E standard conducted by B S E Odisha Cuttack within three year from the date of joining. Candidate must have master degree, bachelor degree in arts science with bachelor degree in education from any university of the state as applicable for different posts. All candidate for the post TGTs, TGT English, TGT Odia, TGT Math, TGT Science, TGT SST must have passed OSS TET या फिर O TET paper 2 conducted by BSE, CTET paper 2 conducted by CBSE in accordance with the guide-, guidelines framed by the NCTE। मतलब जैसा बोला जा रहा है आपका जो CET का एग्जाम हुआ था, आपको पता होगा अभी आपका एक CET का एग्जाम हुआ था teacher की पोस्ट के लिए, जो आपका सेंट्रल teacher eligibility टेस्ट आपका एग्जाम हुआ था, वो अगर आपने दिया था तो उसके अंदर पेपर टू जो आपका था वो पास होना चाहिए आपका जो cbse ने करवाया था। नेक्स्ट यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक आपका होता है O S S T E T, ये वाला एग्ज़ाम जो भी इसके, इसके अंदर ओ टेट एग्ज़ाम था उसका पेपर टू आपका पास होना चाहिए अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बताया। सेम इसी तरीके से आगे बढ़ूँ तो regarding university institute of outside, uh, आउटसाइड state, यानी कि उड़ीसा के बाहर के state का अगर कोई अप्लाई कर रहा है तो उनके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन ये है कि जिन्होंने भी उड़ीसा के बाहर के दूसरे state से अपना अगर करा है, अपने यूनिवर्सिटी से कॉलेज करा है, तो यहाँ पे मेन बात है कि the candidate shall only be eligible for appointment after verification of genuineness of their education training qualification from concerned institute university from which they have obtained the degree. Uh, candidate from such outside uh, institute shall have to produce the authenticated proof of equivalency from any university of the state of Odisha NCTE recognition in support of their qualification at the time of document verification, for failing which they will not eligible in the selection process. यहाँ पे जैसा कि आपको बोला जा रहा है कि जब आपका एग्जाम हो जाता है वहाँ पे अगर आपका देखा गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर कि वहाँ पे अगर आपका कुछ भी फॉल्स निकलता है, गलत निकलता है, जैसा आपने बताया था फॉर्म फिल करते में, तो फिर वहाँ पे आपको जो है ये पोस्ट नहीं मिल पाएगी। जैसे कि इन्होंने यहाँ पे अपने नोटिस में भी आपको दिया हुआ है, आप उस चीज़ को जो है अच्छे से देख सकते हैं। मेन बात यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये उनके लिए बात हो रही है जिन्होंने अपने दूसरे यानी कि उड़ीसा के अलावा दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान या दूसरे किसी राज्य से अपना जो है डिग्री करा है और उन उसी डिग्री का अगर वो प्रूफ देते हैं उसकी qualification के हिसाब से जो आपने पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट में वो सारी चीज़ें दिखानी पड़ेंगी। The candidate furnishing certificate marksheets with grades and grade point shall also furnish numericals equivalence of grades, grades points from the examine, examining bodies. Candidate must specify indicate the percentage of marks obtained calculated to the nearest two decimal in the relevant column of the application, where percentage of marks is not awarded by the university but only CGPA, OGPA is awarded. The same shall be converted into percentage in terms of conversion norms of university. Beside indicating the CGPA in the application, a candidate will have to produce the certificate document issued by the university, uh, formula of university, percentage of marks when called off for document verification. मतलब यहाँ पे आपको बोला जा रहा है अगर आपके मार्क्स जो आए थे आपके डिग्री के अंदर, आपने जिस भी कॉलेज से करा या इंस्टीट्यूट से अपना कोर्स करा, बैचलर हो या मास्टर हो, तो उसके अंदर आपका अगर CGPA में मार्क्स निकाले गए, एक होता है परसेंटेज में मार्क्स निकालना, एक होता है CGPA में। अगर आपके रिजल्ट के अंदर परसेंटेज में मार्क्स आ रखे हैं तो अच्छी बात है, अगर CGPA में है तो आप उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, आपके, आपके मार्कशीट पर भी एक फॉर्मूला होगा, उसके हिसाब से जो यूनिवर्सिटी का फॉर्मूला होता है उस हिसाब से आप जो है उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करके लिखने वाले हैं जब आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। अब देखिए ये एसेंशियल एकेडमिक qualification की बात करें तो principal की पोस्ट के लिए, अब मैं वन बाय वन पोस्ट के हिसाब से बात करने वाला हूँ कि पोस्ट अगर आप principal की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे इसके उड़ीसा के आदर्श विद्यालय स्कूल के लिए, तो इसमें आपका principal की पोस्ट के लिए master degree from a recognised university with at least 45% marks in aggregate और B Ed a course prescribed by N C T E. N C T E एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके द्वारा एक आपका बीएड का कोर्स अगर आपने करा हुआ है from an institute recognise by N C, जो आपका एन सी टी ई से रिकॉग्नाइज्ड है ऐसे इंस्टीट्यूट से अगर आपने बीएड अपना करा है, बीएड का कोर्स करा है, है तो, और साथ में आपने एक मास्टर डिग्री ले रखी है अपने किसी, किसी भी कोर्स के अंदर 45% के साथ, तो आप principal के लिए अप्लाई कर पाएंगे। experience की बात करूँ तो पर्सन्स होल्डिंग एनालोगस पोस्ट और post of principal in central government, state government, autonomous organisation of the central government in the pay band of 15,600 से लेके 39,100 with GP of fifty, fifty four hundred current pay scale 12 of O R S P rules 2017। मतलब कि आपसे बोला जा रहा है कि अगर आप पहले experience में आपसे मांगा जाएगा, या तो आप ऐसे कोई पर्सन रह चुके हो जिसने Principal की पोस्ट पहले कभी कर ली है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर या स्टेट गवर्नमेंट के अंदर कर रखी है, जिसकी सैलरी जो है पहले इस ल-, इतनी रही थी जितना यहाँ पे लिखा हुआ है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। experience में आपका ये मांगा जाएगा। वाइस principal में आपसे बोला जा रहा है कि आप वाइस principal रह चुके हैं, तो उस हिसाब से आपको eligibility देखनी है कि आपने वाइस principal की पोस्ट के लिए भी पहले काम कर रखा है, तो उस हिसाब से आप जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे फॉर ऑल पीजीटीज, यहाँ सारे pgt के लिए बात हो रही है, उनके लिए बोला जा रहा है 2 year integrated post graduate course होना चाहिए उनके पास। इंटीग्रेटेड कोर्स मतलब आप समझ सकते हैं जैसे कि दो कोर्स मर्ज होते हैं, ऐसे इंटीग्रेटेड कोर्स को बोला जाता है। ऐसे में आपने अगर पोस्ट ग्रेजुएशन करा हुआ है 2 साल का किसी भी कोर्स में विद 50% मार्क्स के साथ, तो भी आप जो है यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। सेम अगर आपने मास्टर करा हुआ है किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से अब 50% के साथ, तो भी जो है आप इसके अंदर जो है अप्लाई कर पाएंगे pgt पोस्ट के लिए। या फिर आपने बैचलर करा हुआ है किसी डिग्री में in education, bachelor degree in education, तो यहाँ पर भी आप जो है इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे pgt के लिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। pgt इंग्लिश के लिए यहाँ पे बोला जा रहा है आपको इंग्लिश आनी चाहिए, pgt फिजिक्स के लिए फिजिक्स और ये सब आना चाहिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। tgt के लिए भी यहाँ पे लिखा हुआ है। तो पोस्ट वाइज qualification आपको बता दिए, सब आप देख लेना एक एक चीज़। पोस्ट वाइज qualification की बात होगी हमारी, साथ में हमने जनरल qualification की भी हमने बात कर ली है। age limit की बताऊं आपको तो आपकी 1 जनवरी 2023 के अंदर तक जो आपकी एज हो गई होगी, the date of birth as recorded in the matriculation secondary examination certificate, जैसे कि आपका मैट्रिकुलेशन यानी आपका 10th का जो सर्टिफिकेट होगा उसमें will be only accepted in online application. आप अपना 10th का मार्कशीट लगाएंगे अपने एप्लीकेशन फॉर्म में, जिससे कि वो आपके डेट ऑफ बर्थ को पता कर सके कि एक्चुअल में आपके डेट ऑफ बर्थ है क्या, है क्या, अभी आप कितने साल के हुए हैं वो उससे ही पता कर पाएंगे वो लोग जिनके जिस, जिस पे आप अप्लाई कर रहे हैं। For the post of principal, principal के लिए बोला जा रहा है candidate shall be under 50 years of age and above thirty four, thirty two years of age as. देखिए आपसे बोला जा रहा है अगर आप फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 के अंदर तब, तब तक अगर आप 32 एज से ऊपर हो गए हैं और 50 एज से नीचे हैं तो आप इसके लिए principal पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
एज की बात कर रहा हूँ मैं, ये जनरल में भी मैंने बात कर ली है, जनरल में भी यहाँ पे बात हो गई है और Principal की पोस्ट के लिए भी यहाँ पे एज की बात हो गई है। अब देखिए, for all other post except the principal, principal की पोस्ट को छोड़कर आप अगर दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है be under thirty eight year of age and आपकी ट्वेंटी वन एज से ट्वेंटी वन से थर्टी एट के बीच में है तो भी आप इसके, तो आप बाकी Principal को छोड़कर सारी पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर यहाँ पे रिलैक्सेशन की बात करूँ तो फाइव ईयर का रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जा रहा है एस सी एस टी में, in case of S C S T और वुमेन और एस ई बी सी, इन साल इन सबको जो है पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। In case P H physical handicap handicapped candidate जो होगा उसको अपर age limit में जो है दस साल का फ़ायदा मिलेगा। मतलब यहाँ पे ये है कि अगर आपने Principal की पोस्ट के अलावा दूसरी किसी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है और अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आपको थर्टी एट ईयर के ऊपर दस साल और, यानी कि आप फोर्टी एट ईयर्स तक जब तक नहीं हो जाते तब तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए जॉब ले सकते हैं। Age limit of ex serviceman, ex serviceman वो होते हैं जो आपका पहले से काम कर रहे होते हैं उस, उस डिपार्टमेंट में, उस ऑर्गेनाइजेशन में, दूसरे किसी पोस्ट में, तो उनको एक्स सर्विस मैन बोला जाता है। तो वो लोगों को भी बोला जा रहा है कि आप भी अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन बता दिया मैंने आपको, एज का सबके हिसाब से बता दिया है कितना कितना रिलैक्सेशन है, तो आप उस हिसाब से यहाँ पे देख लेंगे। मेनली जनरल कोई कैंडिडेट होगा, स्टूडेंट होगा, तो उसके लिए यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन एक्चुअल में नहीं है। तो इस तरीके से पूरा नोटिस रहेगा आपका। हम अदर बाकी अदर डिटेल से ये आप देख लेंगे। जो मेन मेन बात है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा। देखिए यहाँ पे आपका सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा आपका, इंटरव्यू होगा, फिर परफॉर्मेंस टेस्ट होगा as applicable and specified in this modality put together. The appropriate community committee constituted by government reserve the right to de- decide the cutoff marks in CBT and interview separately and the criteria for, for short listing. मतलब आपको यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, जैसे कि मैंने बताया आपको कि पहले आपका एक कंप्यूटर एग्जाम होगा, फिर उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, फिर उसके बाद एक परफॉर्मेंस टेस्ट लिया जाएगा और उसके बाद आपको पोस्ट दी जाएगी। इस तरीके से प्रोसेस रहेगा। सीबीटी एग्जाम होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। अगर आपको नहीं पता आप Video देख सकते हैं उसकी, उसमें मैंने बताया हुआ है सीबीटी एग्जाम कैसे होता है एक्चुअल में, पूरा डिटेल में वो सारा कुछ उस Video में डिस्कस हुआ है। देखिए क्वेश्चन पेपर ऑनलाइन होगा, जो आपके स्क्रीन पर आएगा वो आपको इंग्लिश और उड़िया दोनों लैंग्वेज के अंदर आपको दिखेगा। क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और उड़िया दोनों लैंग्वेज में वो क्वेश्चन पेपर होगा। कैंडिडेट को जो है बोला जा रहा है कि उसको जो है डेढ़ घंटे पहले कम से कम, यानी नाइन्टी मिनट पहले अपना एग्जाम शुरू होने से पहले वो पहुंच जाए, अ, सेंटर पे जहाँ पे उसका एग्जाम है, अदरवाइज जो है वो अपना एग्जाम जो है नहीं दे पाएगा।
ये चीज़ उन्होंने पहले ही बता दी है। अब देखिए सिटीज़ ऑफ एग्जामिनेशन की बात कर लेता हूँ कि कहाँ कहाँ ये एग्जाम होगा। तो मेनली यहाँ पे बताऊँ तो सी बी टी एग्जाम जो आपका होने वाला है likely to be held in following cities in Odia Odisha as indicated. Odisha के जो राज्य है उसके अंदर ही अलग अलग सिटी के अंदर ही एग्जाम होगा। सिटी एक है, इसका मतलब ये नहीं है कि सेंटर एक होगा, सेंटर और भी हो सकते हैं। एक सिटी में कितने सेंटर होंगे वो आपके एडमिट कार्ड पर लिखा आ जाएगा कि आपका इस सिटी में ये सेंटर है, आपको इधर जाके एग्जाम देना है। बस आपको सिटी में आपको सिटी सिलेक्शन का ऑप्शन मिलता है अपने आपके फॉर्म फिल करते हुए। सिटी यहाँ पे ग्यारह होने वाले हैं, एक होने वाला है बालासोर और बार बारगढ़ और बारीपड़ा और यहाँ पे आपका देख सकते हैं इस तरीके से बोलंग बोलंगीर और भुवनेश्वर और इस तरीके से राउरकेला, ये सारा आप जो देख रहे हैं ये सब उड़ीसा के अंदर ही है। तो इस तरीके से आपको ये सारे सिटी के अंदर जो है एग्ज़ाम देने को और संभलपुर, इस तरीके से आप जो है इन ग्यारह जगहों की सिटी में से आप चूज़ करके अपने एग्ज़ाम का सेंटर सिलेक्ट कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे आपसे बोला भी जाता है कि आपका कोई सेंटर जो है बाद में चेंज नहीं होगा, तो आप जब फॉर्म भरें तो ये चीज़ बड़े ध्यान से भरें, क्योंकि यहाँ पे बोला जाता है कि ये वाली चीज़ आपको ध्यान देनी है जो मैंने यहाँ पे आपके इसके अंदर मार्क करी है, ये वाली चीज़ आपको ध्यान देनी है। यहाँ पे बोला जा रहा है no request for change of test centre once allotted will be entertained and the candidate will not be appear at the allotted centre at his or her own expenses. मतलब अगर वो खुद की मर्जी से नहीं आता है उस सेंटर पे जो उसने फिल करा था एग्जाम के फॉर्म में भरते समय, तो उस ये सब उसकी गलती है, हमारा इसमें कोई वो नहीं है। वो उसके हिसाब से देखे, अगर वो नहीं देने आता या तो फिर वो उसकी जिम्मेदारी रहेगी। तो इस तरीके से आप देख पाएंगे एडमिट कार्ड आप अपना डाउनलोड कर पाएंगे, जब आपका एग्जाम होगा उससे पहले एडमिट कार्ड जो है आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शन है, मेनली आप इसको अच्छे से देख लेना। यहाँ पे आपसे बोला भी जाता है कि आपको अपना वैलिड आइडेंटिटी कार्ड, कोई एक आईडी प्रूफ लेके जाना होता है जब आप एग्जाम देने जाते हैं। और सपोज मानिए आपके पास आधार कार्ड है, अब देखिए आप teacher की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, एक्चुअल में आधार कार्ड नहीं होता तो कोई ना कोई आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, ये सब में से कुछ ना कुछ तो होता ही है, या तो स्टेट गवर्नमेंट का होता है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, किसी का भी आप लेके जो है जा सकते हैं। एक चीज़ आईडी प्रूफ में आपको फॉर्म फिल करते हुए सबमिट करनी पड़ती है जो आपसे मांगी जाती है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, एस सी एस टी अगर सर्टिफिकेट, अगर आप रिजर्वेशन ऑफ वैकेंसी में अप्लाई कर रहे हैं, सपोज मानिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के उड़ीसा के हिसाब से जो रूल्स हैं उसके हिसाब से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं किसी रिजर्वेशन की कैटेगरी के अंदर, जैसे एस सी एस टी के अंदर, तो उसको आपको सर्टिफिकेट अगर देना मांगा जाता है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते हुए, तो आप वो वहाँ पर लगाने वाले हैं।
देखिए, अब मैंने आपको फ़ीस का बता दिया था, फ़ीस आपको देनी है डायरेक्ट आपको स्टेट बैंक कलेक्ट जो होता है, गेटवे होता है, उसके ज़रिए आप जो है पेमेंट अपना करते हैं। इसके अंदर ऑनलाइन में पेमेंट करते हैं आप, यहाँ पे सारा कुछ हमने डिस्कस कर लिया है। अब देखिए, एप्लीकेशन फ़ीस जो यहाँ पे होगी वो नॉन रिफंडेबल होगी, मतलब आप एग्ज़ाम देने जाएं नहीं देने जाएं, फॉर्म फिल करने के बाद, सबमिट करने के बाद, या फिर आपका कोई कारण, किसी कारण से नहीं देना जा पाते आप एग्ज़ाम, तो भी यहाँ पे आपकी फ़ीस वापस जो है वो नहीं होने वाली है। Principal की पोस्ट के लिए आपके दो हज़ार रुपये लगेंगे और बारह सौ पचास रुपये यानी कि ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको देने पड़ेंगे यहाँ पे। एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं अगर आप, तो आपको जो है Principal की पोस्ट के लिए इतने रुपये देने हैं। और उसके ऊपर आपका बैंक चार्ज होगा वो एक्स्ट्रा लगेगा, वो अगर पाँच रुपये, दस रुपये, पंद्रह, बीस या जो भी रुपये लगते हैं सर्विस चार्ज, बैंक चार्ज, वो आपका एक्स्ट्रा होगा, इस फीस के ऊपर होगा। एप्लीकेशन फ़ीस नॉन रिफंडेबल। अब देखिए, जो टीचिंग पोस्ट है, Principal की पोस्ट कोई टीचिंग पोस्ट नहीं होती है, आप अच्छे से जानते हैं कि Principal की पोस्ट ऐसी पोस्ट नहीं है कि जिसमें आपको पढ़ाना पड़े, आपको जो है स्कूल का सारा डिपार्टमेंट जो है पूरा संभालना होता है Principal को ही, तो उसकी पोस्ट उसके लिए होती है सिर्फ। तो इस हिसाब से उसकी फ़ीस भी आप एप्लीकेशन देख सकते हैं, एप्लीकेशन फ़ीस दो हज़ार है। तो इसी तरीके से बाकी जो सारी पोस्ट बची हमारी tgt, pgt और बाकी सारी, तो उसके लिए आपकी पंद्रह सौ रुपये फ़ीस रहेगी। एप्लीकेशन फ़ीस हज़ार रुपये एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को देने पड़ेंगे। अप्लाई कैसे करेंगे, तो अप्लाई के लिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा वेबसाइट पे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन के लिए आपको अपना एक मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वैलिड चाहिए रहता है, वो उसके उस, उसके ज़रिए आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। उसके बाद आपको फॉर्म फिल करना होता है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होता है, सारा डिटेल, अपना डिटेल, अपना एड्रेस, अपना नाम, अपना फादर का नाम, जेंडर या जो भी चीज़ें डिटेल मांगी जाती है, डेट ऑफ बर्थ, सब कुछ जो है डालना होता है। फाइनली उसी के अंदर जो है आपको अपना सेंटर सिलेक्शन करना होता है, qualification डालनी होती है, मार्कशीट अपलोड करनी होती है, फोटोग्राफ अपलोड करनी पड़ती है। इस तरीके से सारी चीज़ आप अपलोड करते हैं। देखिए यहाँ लिखा भी हुआ है ईमेल आईडी और साथ में एक चीज़ लिखी हुई है आपकी मोबाइल नंबर, ये आपकी दोनों चाहिए होगी, ईमेल आईडी भी चाहिए और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर लिखा है ये भी आपका चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें आप दे पाएंगे तो आसानी से। और यहाँ पे एक और चीज़, ये अब मेन बात आ जाती है आपकी ये वाली जो आपसे बोली जा रही है कि photograph of the full face, पूरा फेस दिखना चाहिए, फ्रंट व्यू आपके सामने से पूरा फेस फोटो में दिखना चाहिए, और वो तीन हफ्ते से ज़्यादा पुरानी फ़ोटो ना हो, यानी कि बीस से इक्कीस दिन पुरानी अगर फ़ोटो है, twenty one days, last twenty one days की अगर फ़ोटो है तो आप अप्लाई कर सकते हैं उस फोटो से भी, उस फोटो को अपलोड कर सकते हैं। हंड्रेड के बी के बीच में अगर वो फ़ोटो आ रही है उसके कम साइज़ में तो आप उसको अपलोड कर पाएंगे। जे पी जी और जे पी ई जी फॉर्मेट रहेगा आपका इस तरीके से, से, सेम इसी तरीके से आप देख सकते हैं। सिग्नेचर आपको अपलोड करना पड़ेगा, एक कोई वैलिड आईडी आपको जो है देनी पड़ेगी यहाँ पे।
तो इस तरीके से आप ये चीज़ जो है वो भी कर लेंगे। अब मेन ये यहाँ से आपका जब फीस पेमेंट हो जाएगा फाइनली आपका जो है यहाँ से एप्लीकेशन हो जाएगा। ये स्टेप आपको बताए हुए हैं, स्टेप वन स्टेप टू, इसको फॉलो करना है आपको और फाइनली यहाँ से आपको जो है इसके लिए अप्लाई कर देना है। फीस आप किस तरह फीस कैसे पेमेंट करेंगे वो भी बता दिया आपको। अब यहाँ पे हमारी कुछ अगर रह गया है main scheme of examination, examination की स्कीम बता देता हूँ कि एग्जाम होने कैसे वाला है, ये मेन जरूरी है हमारे लिए। देखिए सीबीटी एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में, जिसमें आपका पार्ट वन टू थ्री फोर चार पार्ट में एग्जाम आएगा। All the questions will be multiple choice questions, the test will be 180 minutes duration with 180 questions, यानी कि 180 क्वेश्चन आने वाले हैं, 180 मिनट मिलने वाले हैं। आप समझ लीजिए सीधा सीधा तीन घंटे का समय आपके पास, यानी कि सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, यानी कि आपके पास सिक्सटी मिनट में वन आवर होते हैं। तो इस तरीके से आपके पास थ्री आवर जो है आपको यहाँ पे मिल गए एग्जाम को करने के लिए, और वन एट्टी क्वेश्चन आने वाले हैं। और आपको जो है हर क्वेश्चन एक एक मार्क का आएगा, यानी वन वन मार्क का आएगा। There will be negative marking, आपका जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि वन फोर्थ मार्क्स काटा जाएगा पर क्वेश्चन। मान लीजिए कोई क्वेश्चन चार मार्क्स का कभी किसी एग्जाम में आया होगा तो उसका अगर उसने किसी स्टूडेंट ने उसका गलत आंसर किया होगा तो उसका वन मार्क काट दिया गया होगा। इस तरीके से यहाँ पे आपका वन मार्क का क्वेश्चन है तो वन बाय फोर मार्क्स जो है यहाँ पे आपके काट दिए जाएंगे अगर आपने आंसर गलत किया है किसी क्वेश्चन का। तो अगर छोड़ दिया है तो उसमें ना आपको कुछ मार्क्स मिलने वाला है, ना ही आपका कुछ काटा जाने वाला है। अब देखिए जिन्होंने भी मार्क्स सिक्योर करे अपने पार्ट वन में will not be considered for short listing the candidate for interview as it is qualifying in nature. Part two, part three, part four of the test of the candidate will be evaluated evaluated only if she he she qualify in part 1, securing minimum 5 marks in each English and Odia subjects and 13 marks in aggregate. Then फिर हम आगे बढ़ेंगे। मतलब यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि 180 क्वेश्चन आपके आ रहे हैं चारों पार्ट के अंदर, ठीक है। चारों पार्ट देखिए 180 मिनट 180 क्वेश्चंस, 1 मार्क आपको मिलेंगे सही करने पर आंसर। अब उसमें से भी आपका जो है फा-, चार पार्ट एग्जाम में आएंगे, तो उन चार पार्ट आप देख सकते हैं, चार पार्ट आपके कैसे हो गए, चार पार्ट आपके हो गए। अगर आप देखें तो 45 मार्क्स का हर पार्ट हो गया। अब हर पार्ट आपका 45 मार्क्स का हो गया, ओ सॉरी 45, हाँ ठीक है। तो इस तरीके से आपका देख सकते हैं यहाँ पे पार्ट भी लिखे हुए हैं कितने कितने मार्क्स का आने वाला है, कोई ज़्यादा नंबर का भी आ रहा है, कोई कम का आ रहा है। पार्ट वन आपका 40 मार्क्स का आ रहा है। मेन बात आपको बताऊं, पार्ट वन आपने अगर पास किया है इन चारों पार्ट में, उसके बाद आप जो है बाकी तीन पा-, बाकी तभी आप क्वालिफाइड मांगे माने जाएंगे, तभी आप पास माने जाएंगे इस एग्जाम में। फिर आपका पार्ट टू थ्री फोर चेक किया जाएगा, उसमें अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं उसके बाद आपकी जो है लिस्ट बनाई जाती है, उसमें अब नाम आपका आता है तो आप इंटरव्यू देते हैं। इस तरीके से आपका जो है एग्जाम रहता है।
देखिए मैं डिस्कस कर लेता हूँ यहाँ पे। पार्ट वन में आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट रहेगा, जिसमें आपका 40 मार्क्स के पेपर रहेगा पार्ट वन का। पार्ट टू का general awareness and computer literacy रहेगा, वो भी 40 मार्क्स का रहेगा। अकेडमिक आपका 30 मार्क्स का रहेगा और एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस वो आपका 70 मार्क्स का रहेगा। अब देखिए इसके अंदर मैं मेन बात बताऊं आपको, पार्ट वन के अंदर आपके language proficiency test in general English 20 marks, general proficiency test in Odia वो भी 20 मार्क्स। इस तरीके से आपको ये चीज़ें पढ़नी है, एक एक चीज़। पार्ट वन देखिए मेन बात आप याद रखिएगा पेपर देते समय कि आपका एक बात ध्यान रखनी है कि पार्ट वन हमको पक्का ही निकालना है। पार्ट वन हमने अगर नहीं निकाला तो हमारे को जो है आ, आगे लिस्ट में इंटरव्यू के लिए हम हमें मौका नहीं मिलेगा, हम इंटरव्यू जो है नहीं दे पाएंगे। इस बात को आपको जो है यहाँ पे ध्यान रखना है। तो इसी से हम आगे बढ़ते हैं, मेन बात हम आगे कर लेते हैं इसी की। तो इस फिर उसके बाद आपको ये सारे पार्ट टू तैयार करना है अपना पढ़ने के लिए, जो कि आपका general knowledge, logical reasoning, computer literacy और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टेस्ट, ये सब आपको पढ़ के जाना है। ये पार्ट टू और पार्ट थ्री इस तरीके से आपको सारा Syllabus अपना देख लेना है। अब देखिए जैसे ये पार्ट चारों पार्ट हो जाएंगे, इंटरव्यू आपका सिक्सटी मार्क्स का होगा। अब मैं दिखाऊँ आपको सेवेंटी, थर्टी, हंड्रेड हो गए आपके, और ये और ये फोर्टी, फोर्टी, वन एट्टी, ये आपके चारों पार्ट हो गए। उसके बाद आपका इंटरव्यू आ गया, इंटरव्यू सिक्सटी मार्क्स का है। उसके अंदर आप देख सकते हैं sixty marks, the final merit list will be prepared on the basis of the marks obtained in part two and three and interview. अब देखिए तीनों पार्ट, पार्ट वन को छोड़ के और इंटरव्यू, इन सारे मार्क्स मिला के दो सौ होते हैं। इसमें से आपका देखा जाएगा, उसके बाद आपकी लिस्ट निकाली जाएगी, उसमें अगर आपका नाम आएगा तो आपका जो है यहाँ पे सिलेक्शन होगा, आपकी जो है आपको यहाँ पे जो है आगे चल के जो है जॉब मिल सकती है, मतलब कि जिसके लिए भी आपने अप्लाई किया है। सेवेंटी परसेंट मार्क्स आपको लाने हैं, थर्टी परसेंट मार्क्स आपका इंटरव्यू का वेटेज रहेगा, मतलब कि आपको थर्टी परसेंट इंटरव्यू के अंदर स्कोर करने हैं। अब हम बात कर लेते हैं tgt के लिए। tgt की पोस्ट के लिए जैसे कि आपने बाकी ये जो आपको दिख रहा है tgt में English, maths, science, social science, Odia, इन सब के लिए भी आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए भी हम बात कर लेते हैं। इसके लिए आपका क्या रहेगा, इसके लिए आपका पार्ट वन टू थ्री, इसके लिए भी सीबीटी एग्जाम होगा। अभी जो हमने बात करा ऊपर एग्जाम की, ये Principal के लिए बात करा। स्कीम ऑफ देखिए Principal का अलग एग्जाम है और बाकी सारी पोस्ट का अलग एग्जाम है। इस बात को मिक्स मत करना, बिल्कुल भी मत करना। एग्जाम के समय अगर आपसे गलती हो जाती है ये कि आप Principal की पोस्ट का एग्जाम का सारा Syllabus पढ़ के चले गए, एग्जाम का सब कुछ, और पेपर के वहाँ पे आप जाके लिख रहे हैं सारा कुछ जो भी आपका आ रहा है, कुछ भी आपको जो भी आ रहा है वो Principal के हिसाब से लिख रहे हैं, हालांकि वहाँ पे Syllabus भी अलग है, क्वेश्चन भी अलग है, सारा कुछ जो है मिक्सअप हो जाएगा और पूरा पेपर गलत हो जाएगा। और इससे तो ये चीज़ आप बिल्कुल मत करना। Principal की पोस्ट के लिए अलग सारा Syllabus है, पैटर्न अलग है, और बाकी जो आपकी टी tgt और pgt है उसके लिए अलग है। यहाँ पे बता दूँ दोनों एग्जाम सीबीटी है। मेन बात यह है बाकी जो Principal को छोड़ के बाकी पोस्ट है, आप ये tgt और pgt, उसमें क्या है part one two and three and all the question will be multiple choice question. The test will be twenty two hundred minutes duration, यानी कि आपको तीन घंटा बीस मिनट मिलेगा, three hours twenty minutes time मिलेगा टू हंड्रेड क्वेश्चंस को ख़त्म करने का। हर क्वेश्चन पे यहाँ पे भी आपको वन मार्क्स मिलने वाला है, यहाँ पे भी आपका वन फोर्थ मार्क्स जो है काटा जाएगा अगर कोई आंसर गलत जाता है। यहाँ पे भी सेम आपका पार्ट वन जो है will not be considered for short listing the candidate for interview as it is qualifying in nature. मतलब यहाँ पे भी बोला जा रहा है पार्ट वन आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि आप पार्ट वन में आप देखें कि यार इसको तो देखा ही नहीं जा रहा है, पार्ट वन को तो शॉर्ट लिस्टिंग के लिए देखा ही नहीं जा रहा है, बाकी पार्टों को देखा जा रहा है, तो हम पार्ट वन पे ध्यान क्यों दें, पार्ट वन को इतना अच्छा क्यों करें। पार्ट वन को अच्छा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि पार्ट वन के हिसाब अगर उसमें पास होंगे तभी बाकी जो है पार्ट टू पार्ट थ्री की आंसर शीट चेक होंगे, वो सॉरी मतलब पार्ट टू और पार्ट थ्री का जो आपका एग्जाम है वो चेक होगा, यानी कि जो कंप्यूटर पर आपका एग्जाम हुआ है वो पार्ट टू पार्ट थ्री तभी चेक किया जाएगा जब आपका पार्ट वन क्वालिफाई होगा। और पार्ट वन में आपको minimum five marks each in English and Odia subject, दोनों में पाँच पाँच मार्क्स लाने हैं। और जैसा आप जानते हैं फोर्टी मार्क्स का होने वाला है ये पार्ट वन। इंग्लिश उड़िया में पाँच पाँच मार्क्स ले आइए, यानी दस मार्क्स ये हो गए, और तेरह मार्क्स जो है टोटल एग्रीगेट यहाँ पे ले आइए चालीस में से, तो आप यहाँ पे इसमें पास हो जाएंगे। देखिए पार्ट वन का जो क्वेश्चन पेपर होगा उसके अंदर चालीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, सारा क्वेश्चन मल्टीपल में होने वाला है, कुछ भी आपको वहाँ पे पेन पेपर की ज़रूरत नहीं होगी और कुछ भी वहाँ पे आपको लिखना नहीं है। आ, सिंपल आपको एक रफ शीट दी जाती है एग्जाम में, उसमें आप सॉल्व कर सकते हैं रफ वर्क अपना, इस तरीके से आपका जो है रहेगा। पार्ट टू जो आपका होगा वो thirty question in current affairs and thirty question in reasoning के अंदर आने वाले हैं। इसी तरीके से पार्ट थ्री के अंदर जो है आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, जिसके अंदर कंटेंट एंड मेथडोलॉजी आपका आने वाला है। और there will be an interview of forty marks, यहाँ पे चालीस मार्क्स का इंटरव्यू होगा जो आपकी दूसरी पोस्ट है tgt और pgt के लिए। और यहाँ पे सेम इंटरव्यू का थर्टी परसेंट वेटेज रहेगा और सेवेंटी परसेंट वेटेज पार्ट टू और पार्ट थ्री का रहेगा। पार्ट वन को मेरिट के लिए नहीं देखा जाएगा। मेरिट मतलब आपके शॉर्ट लिस्टिंग कैंडिडेट की लिस्ट बनाने से पहले ही आपको उस नहीं देखा जाएगा, आपके पार्ट वन को मार्क्स को नहीं देखा जाएगा। पार्ट वन सिर्फ आपको पास करना होता है, इतना करना है बस। अगर आप उसमें फुल में से फुल भी ला रहे हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन आप अच्छा अगर ले आते हैं तो कोई इसमें वो इशू नहीं होगा। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं। तो ये आपका पूरा पैटर्न मैंने आपको समझाया। देखिए इसी तरीके से English, physics, chemistry, biology, math और कॉमर्स और इकोनॉमिक्स की पोस्ट के लिए आप अगर अप्लाई कर रहे हैं pgt में। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक और चीज़ बताई, ये मैंने tgt का अलग बता दिया, tgt का अलग रहेगा, tgt का Syllabus अलग है, एग्जाम का पैटर्न अलग है, pgt का अलग है, pgt का भी आप इस तरीके से यहाँ पे देख लेंगे, और principal का अलग है, और art teacher का अलग है, art teacher का भी अलग पैटर्न रहेगा, अलग Syllabus रहेगा, अलग जो है यहाँ पे आपकी जो है परसेंटेज रहेगी मेरिट बनाने के लिए, जो आपकी वेटेज रहेगी। इस तरीके से आप देख लेंगे तीनों का Syllabus. अब देखिए यहाँ पे कुछ एक मेन इंपॉर्टेंट बात कर लेता हूँ। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, in case the candidate has deposited the fees at State Bank of India and he is not able to confirm payment after 48 hours of the deposit deposit from the closing hour of bank business, then he she should fill in the following details and send the same along with the scanned copy of the paid challan to email ID। इस ईमेल आईडी पे जो है आप अपने जो देखिए सपोज मानिए आपने पेमेंट कर दी है अपनी, ऑनलाइन करी है किसी भी तरीके से करी, लेकिन आपको जो है वहाँ से रिसीव नहीं हुआ कि आपने जो है आपका जो है परमानेंट जो है कंफर्म पेमेंट का स्टेटस नहीं आया। सपोज मानिए आपने पेमेंट कर दी है इस एप्लीकेशन के लिए, लेकिन आपको नहीं पता लग रहा है कि आपकी पेमेंट कंफर्म हो चुकी है, तो आप 48 आवर्स के बाद जो है आप देख रहे हैं आपकी पेमेंट कंफर्म नहीं हुई है, अपना आपका एप्लीकेशन फॉर्म रह सकता है, लास्ट टाइम चल रहा है फॉर्म फिल करने का। तो ऐसे में आप ईमेल आईडी जो है ये O A V S help desk दो हज़ार तेईस at the rate Gmail dot com पर अपना जो है पेड चालान को जो है उसकी कॉपी जो है स्कैन करके इस ईमेल पर भेजकर भी अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरीके से पूरा एग्ज़ाम रहेगा आपका, जो आपका उड़ीसा के लिए स्कूल, उड़ीसा के गवर्नमेंट स्कूल के लिए teacher और principal की पोस्ट के लिए एप्लीकेशन के फॉर्म आप इस तरीके से जो है अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं अगली एक और ऐसी इसी टॉपिक पे एक Video लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा फॉर्म फिल करके कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है इस पोस्ट के लिए, तो उसको देख लेना अच्छे से, तो जिससे कि आपका फॉर्म फिल भी जो है वो हो जाएगा आराम से। अब देखिए इस तरीके से आपको syllabus और सारा कुछ जो है यहाँ से एक एक चीज़ देख लेना है। डिस्क्रिप्शन में एक एक चीज़ जो यहाँ से प्रोवाइड हो जाएगी, जिससे कि कोई भी दिक्कत जो है आपको एग्ज़ाम देने से पहले ना हो इस टॉपिक से रिलेटेड। तो दोस्तों इस Video में देखिए, अब मैं एक और चीज़ आपको बता देता हूँ, ये है वो, ये वो विंडो है। जैसे आपको दिखाऊँ, ये जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जैसे आपने नोटिफिकेशन के अंदर आप जैसे यहाँ पे देख रहे हैं लिंक, लिंक ऑनलाइन एप्लीकेशन का आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। वो लिंक ये है, आप इस विंडो पे आएंगे, इस तरीके से आपको जो है पहले रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे ये न्यू टू रजिस्टर में रजिस्ट्रेशन कर देंगे। ऑलरेडी रजिस्टर्ड अगर आप हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डाल के अपना फॉर्म भरना है। तो इस तरीके से आप देखिए लास्ट डेट यहाँ पे सिक्स्थ ऑफ अप्रैल है, यहाँ तक आप इस तरीके इस टाइम तक भर सकते हैं, उसके बाद आप जो है इस फॉर्म को नहीं भर सकते। तो इस तरीके से ये एप्लीकेशन विंडो है। हालांकि फॉर्म फिल करके आपको बता दूंगा अगर रिक्वायरमेंट रहेगी तो। तो बस इतना ही इस Video में, मिलते हैं अगली Video में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।